हेलो दोस्तों, तो कैसे हो आप सब। आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Vijay Kalia CITS में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो CITS में आपका सब्जेक्ट है वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस, उसके सिलेबस को लेकर हम इस वीडियो में बात करेंगे, जानेंगे कि कौन-कौन से चैप्टर है जो आपको पढ़ने पड़ेंगे। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, जिन स्टूडेंट ने अभी तक टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया वो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम ज्वाइन करने का बेनिफिट आपको ये होता है, निमी या डीजीडी की तरफ से अगर कोई नोटिस आता है या कोई पीडीएफ है वो सभी आपको टेलीग्राम चैनल पर मिल जाती है। तो करना क्या, आपको टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च करना है at the rate way to right. जैसे आप सर्च करोगे Vijay Kalia CITS के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा। दूसरा इलेक्ट्रिशियन ट्रेड वाले स्टूडेंट के लिए टेलीग्राम चैनल है, उन्हें टेलीग्राम ऐप पर जाकर सर्च करना है at the rate CITS electrician. जैसे ही वो सर्च करेंगे CITS इलेक्ट्रिशियन 2023-24 के नाम से टेलीग्राम चैनल आ जाएगा, उसको ज्वाइन कर लेना है। बाकी जितने भी स्टूडेंट इस चैनल पर नहीं आए वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ पर आपको CITS के रिगार्डिंग सारी जानकारी टाइम टू टाइम मिलती रहती है। और हाँ दोस्तों, वीडियो को लाइक भी कर देना। अगर आपका CITS के रिगार्डिंग कोई डाउट है तो वो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, जो स्टूडेंट हमारी ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है वो सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। यहाँ पर आपको CITS की जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी है उसकी क्लासेज मिल जाएगी, वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस की क्लास मिल जाएगी, ट्रेनिंग मेथडोलॉजी यानी जिसको पीओटी बोलते हैं उसकी भी क्लास मिल जाएगी, और जो एक सब्जेक्ट सॉफ्ट स्किल होता है उसकी भी क्लासेज आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो जो भी स्टूडेंट क्लासेज ज्वाइन करना चाहता है वो इस व्हाट्सअप नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकता है। देखिए दोस्तों, जो मेरी पिछली वीडियो आई थी उसमें मैंने इंजीनियरिंग ड्राइंग के सिलेबस को लेकर बात की थी। तो देखिए दोस्तों, जो स्टूडेंट इंजीनियरिंग ड्राइंग की तैयारी अपने अच्छे से करना चाहता है सिलेबस के अकॉर्डिंग, ठीक है, तो वो क्या कर सकता है, जो इंजीनियरिंग ड्राइंग पीपीटी है उसको ले सकता है। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप जो इंजीनियरिंग ड्राइंग की पीपीटी है वो ले सकते हो। पीपीटी का बेनिफिट क्या है, देखिए जब इसको आप पावर पॉइंट में स्टार्ट करोगे तो वहाँ पर मान के चलो आपको इलिप्स बनाना है तो आपको सारा प्रोसीजर बताया जाएगा, पहले कौन सी लाइन खींचनी है, कैसे क्या करना है, एक एक चीज़ आप वहाँ पर देख पाओगे और आसानी से आप उसको सीख पाओगे। ठीक है, यहाँ पर जैसे इलिप्स है, स्पाइरल है या पैराबोला है, हाइपरबोला है, ठीक है, उनके अलग अलग मेथड है, वो सारे मेथड यानी जो भी आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग ये पीपीटी है। ठीक है, तो जो भी स्टूडेंट इसको लेना चाहता है डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ से जाकर आप इसको ले सकते हो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए अब बात कर लेते हैं हम सिलेबस को लेकर। तो दोस्तों मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको बता दूँ, जो ये सिलेबस है ये इंजीनियरिंग ट्रेड, ठीक है, ड्राफ्ट्समैन को छोड़कर ये सभी के लिए सिलेबस रहेगा। जैसे ड्राफ्ट्समैन सिविल है, ड्राफ्ट्समैन मैकेनिकल है, उनके लिए सिलेबस नहीं है, बाकी सभी ट्रेड के लिए सिलेबस रहने वाला है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो वर्कशॉप कैलकुलेशन है उसमें आपके कौन-कौन से चैप्टर है, फिर हम जो वर्कशॉप साइंस है उसको लेकर डिस्कस करेंगे। तो नंबर वन पॉइंट पर यहाँ पर देखिए फ्रैक्शन, रेशो एंड प्रोपोर्शन, यानी फ्रैक्शन में क्या है, भिन्न है, नंबर्स है यानी संख्या है, ठीक है, अनुपात समानुपात, ठीक है, ये रहेगा।
दूसरा है परसेंटेज यानी प्रतिशतता, तीसरा है अलजेब्रा यानी बीजगणित, और फिर है mensuration two D three D. Mensuration यानी क्षेत्रमिति, इसमें है क्या, ठीक है। बेसिकली इसमें जैसे आयत का क्षेत्रफल पूछ लिया, आयत का परिमाप पूछ लिया, या त्रिभुज का क्षेत्रफल पूछ लिया, ठीक है, या फिर जो शंकु का आयतन पूछ लिया, वो सारी चीज़ें इसमें रहने वाली है। और ये अच्छा खासा मतलब बहुत अच्छे से आपको ये करना पड़ेगा, ठीक है, और ये इम्पोर्टेंट भी है, ठीक है दोस्तों। छठे नंबर पॉइंट पर आप देख सकते हैं ट्रिग्नोमेट्री यानी त्रिकोणमिति। सातवें नंबर पर ग्राफ्स, ग्राफ्स के बारे में आपको जानना पड़ेगा कितने इसके टाइप्स होते हैं, किस किस तरह के ग्राफ होते हैं, वो सारी चीज़ें। स्टेटिक्स है, ठीक है। तो कुछ ये आठ चैप्टर आपके रहने वाले हैं वर्कशॉप कैलकुलेशन में, ठीक है। आगे बात कर लेते हैं हम जो वर्कशॉप साइंस का सिलेबस है, कौन कौन से उसमें चैप्टर है। तो यहाँ पर पहला जो चैप्टर है यूनिट एंड डायमेंशन यानी मात्रक और विमाएँ। दूसरा हमारा है इंजीनियरिंग मटेरियल, ठीक है, उनके बारे में जानेंगे इस चैप्टर में। तीसरा हमारा क्या है हीट एंड टेम्परेचर यानी उष्मा और तापमान। पांचवा हमारा फोर्स यानी बल, ठीक है, फोर्स एंड मोशन। पांचवा क्या है हमारा वर्क पावर एनर्जी यानी वर्क कार्य शक्ति ऊर्जा, ठीक है। अब छठे नंबर पर देखिए फ्रिक्शन यानी घर्षण। सातवें नंबर पर स्ट्रेस एंड स्ट्रेन यानी तनाव और प्रत्यास्था, सिंपल मशीन, ठीक है। इलेक्ट्रिसिटी यानी विद्युत, जो भी इलेक्ट्रिसिटी के बेसिक कंसेप्ट है यानी जैसे करंट के बारे में, रेजिस्टेंस के बारे में, वोल्टेज के बारे में, एसी डीसी के बारे में, ठीक है, या कंडक्टर सेमी कंडक्टर इंसुलेटर के बारे में, वो सारी जानकारी आपको यहाँ पर मिलेगी इलेक्ट्रिसिटी में। दसवें नंबर पर जो हमारा है वो है फ्लूइड मैकेनिक्स, ठीक है, ये है, ये आप देख सकते हो कुछ आपके दस चैप्टर इसमें रहेंगे, किसमें, जो साइंस है, ठीक है। और अगर मैं इसकी बात करूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं इस सब्जेक्ट के लिए टोटल अस्सी घंटे, मैंने आपको बताया था जो आपका ये कोर्स है सोलह सौ घंटे के लगभग है, तो उसमें से अस्सी घंटे इस सब्जेक्ट को दिए गए हैं, कुल अस्सी घंटे, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर दूँ दोस्तों, जो इसका पेपर होता है उसके बारे में थोड़ा सा मैं आपको आइडिया दे देता हूँ। देखिए जो इसका पेपर होगा वो पचास नंबर का होगा, ठीक है। पच्चीस क्वेश्चन आएंगे, एक क्वेश्चन दो नंबर का होगा और बीस पासिंग के लिए आपको नंबर चाहिए, ठीक है। अगर मैं बात करूँ कि भाई इसका पेपर आता कैसा है, तो देखिए दोस्तों इसके जो CITS में वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस का जो पेपर होता है उसका लेवल बहुत अच्छा रहता है, ठीक है। जो आपने आईटीआई में एग्ज़ाम दिया था उससे तो काफ़ी अच्छा रहेगा, यानी बेसिक, इतना बेसिक नहीं होता, एक दो क्वेश्चन मिल जाएगा आपको आसान, बाकी अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपको जो थ्योरी है वो भी अच्छे से पढ़नी पड़ेगी और अच्छे से आपको क्वेश्चन की प्रैक्टिस भी करनी पड़ेगी, तब जाकर आप इस सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स ला सकते हो, ठीक है।
तो जो भी स्टूडेंट, अगर कोई स्टूडेंट वर्कशॉप कैलकुलेशन साइंस की क्लासेस ज्वाइन करना चाहता है तो वो सिंपली इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकता है, जो भी स्टूडेंट लेना चाहता है। यहाँ पर आपको अच्छे तरीके से हिंदी मीडियम में आपकी क्लासेज ये रहने वाली है, ठीक है। तो इस व्हाट्सअप नंबर पर कांटेक्ट कर सकता है, ठीक है। फिर भी किसी स्टूडेंट का कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ सकता है।